हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में हम umbrella sleeves banana सीखेंगे। जैसे कि आप देख रहे हैं, जो आज ही हमने स्लीव्स बनाई हैं, ये हमने थोड़े से कपड़े में एक घेर वाली स्लीव्स बनाई हैं। आप भी वीडियो देखने के बाद इन स्लीव्स को आसानी से घर बैठे बना सकते हैं। तो सबसे पहले आपकी कुर्ती की कटिंग करने के बाद जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा आपके पास बचा हुआ है, उस एक्स्ट्रा कपड़े को आपको डबल फोल्ड कर लेना है। ये कपड़ा हमने डबल फोल्ड कर लिया है। अब इस कपड़े को हम एक बार और फोल्ड कर लेंगे। तो इस कपड़े को हमने फोर टाइम फोल्ड कर लिया है। अब फोल्ड करने के बाद आप देख सकते हैं ये हमारे पास साढ़े बारह इंच का कपड़ा है। इधर से भी ये साढ़े बारह इंच है और बीच से भी हमको साढ़े बारह इंच का निशान लगाना है। ज़रूरी नहीं है कि आपके पास जो कुर्ती कटिंग करने के बाद साढ़े बारह इंच का ही कपड़ा बचे, आपके पास दस इंच का भी बच सकता है, ग्यारह इंच भी, नौ इंच भी, या हो सकता है चौदह इंच भी या पंद्रह इंच भी। आपके पास जो भी साइज़ का कपड़ा बचे, आपको बस उसी साइज़ का एक राउंड बॉक्स बनाना है। जैसे आप देख सकते हैं जो हमने ये राउंड बॉक्स बनाया है, ये साढ़े बारह इंच, इधर से भी साढ़े बारह इंच, इधर से भी साढ़े बारह और इधर से भी साढ़े बारह इंच। तो मतलब कहने का मतलब ये है, जो भी आपके पास साइज़ बचा हुआ है, सेम उसी साइज़ में आपको एक राउंड बॉक्स बनाना है और उसकी कटिंग कर लेनी है। इस तरीके से हमने ये sleeves Cutting कर ली है हमारी। अब हमने अपनी जो स्लीव्स है वो कंप्लीट कट कर ली है। अब हम इस स्लीव्स में अपने आर्म होल की कटिंग करेंगे। तो आर्म होल की कटिंग करने के लिए सबसे पहले हमें क्या करना है, जो हमारा ये कॉर्नर है, इस कॉर्नर से हमें दो इंच का एक निशान लगाना है। दो इंच निशान आप लगा लेना है। अब आपने जितना आर्म होल अपनी कुर्ती में लिया है, हमने छः इंच का आर्म होल अपनी कुर्ती में लिया है, तो ये आर्म होल भी हम छः इंच ही रखेंगे। इस तरह आप देख सकते हैं हमने दो इंच और छः इंच का एक बॉक्स बना लिया है। अब इस बॉक्स के अंदर हम अपने आर्म होल की शेप देंगे। इस तरह हम अपने आर्म होल की गोलाई के साथ एक शेप देंगे और इसकी कटिंग कर लेंगे। इस तरह आप देख सकते हैं अब जो हमारी ये umbrella sleeves है, ये कटिंग होने, कटिंग एकदम कंप्लीट हो चुकी है इसकी। अब हमें इसको साइड से खोल लेना है। आपके पास क्या पता खुला हुआ भी कपड़ा हो, तो हमें इसको अगर बंद है तो खोल लेना है और खोलने के बाद अब हम इसको आर्म होल के साथ अटैच कर लेना है। इस तरीके से अटैच करने के बाद जो हमने अपनी कुर्ती में स्लीव्स को अटैच कर लिया है और अब आप देख सकते हैं हमारी जो कुर्ती का लुक है वो बहुत ही ज़्यादा स्टाइलिश और अट्रैक्टिव आ रहा है। I hope ये वीडियो आपको अच्छी लगी। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए।